नमस्कार दोस्तों क्लास 7 त महारा स्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स चाप्टर नुम्बर 5 ओपरेशन्स और रेशनल लंबर्स प्रेक्टिसेट 22 क्वेशन नुम्बर 1st है केरिया और दो फॉल्विंग एडिशन्स अप रेशनल लंबर्स तो रेशनल लंबर्स के हमें एडिशन यहां पे करनी है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी का नुरुद है कि चानल को सब्सक्राइब करें लाइक और शेयर करें और बिल आकान प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए फर्स्ट कोशन है देखिए फाई बाई 36 प्लस 6 अपन 42 अब इन दो रेशनल लंबर्स के हमें एडिशन करनी है तो जब भी दिनामेटर इक्वल हो तब हम उनके एडिशन कर सकते हैं अगर दिनामेटर इक्वल नहीं है तो हमें दिनामेटर इक्वल करने होंगे अब दिनामेटर इक्वल करने के लिए दो मेथड हैं एक तो या क्रॉस मल्टिप्लिकेशन करिए या फिर दिनामेटर का ELCM ले लिजे 36 और 42 इन दोनों का लिस्ट कॉमन मल्टिपल अब दोनों नम्बर्स को 2 से डिवाड होता है तो 2 से डिवाड करें 2 18 जा 36 2 21 जा 42 फिर दोनों को 3 से डिवाड होगा 3 6 जा 18 3 54 जा 21 अब 6 और 7 को किसी भी नम्बर से डिवाड नहीं होता तो हमें LCM जो मिलेगा वो इन सब का मल्टिपलिकेशन 2 इन्टो 3 इन्टो 6 इन्टो 7 2 इन्टो 3 6 6 इन्टो 6 36 36 इन्टो 7 36 को 7 से मल्टिपलाई करिए 7 6 जा 42 बारो 4 7 3 जा 21 प्लस 4 25 252 तो जो फिर्स टंबर है उसका डिन्टो हमें लिखना है 252 और सेकेंड नंबर का डिन्टो 252 अब 36 को कौन से नंबर से मल्टिपलाई करने के बाद 252 आएगा दीके 36 को 7 से मल्टिपलाई करते हैं तो 252 आंसर आता है तो 36 को 7 से मल्टिपलाई हुआ है तो 36 का जो निमरेट रहे उसे भी हमें 7 से मल्टिप्लाई करना होगा तो 7 इंटू 5 35 प्लस अब 42 के दिखे यहाँ पे 7 इंटू 6 42 और 42 को 2 इंटू 3 6 से मल्टिप्लाई हुआ है तो 42 को 6 से मल्टिप्लाई करने के बाद 252 आएगा तो 42 का जो नुमिरेटर है 6, 6 को भी 6 से मल्टिप्लाई करना होगा तो 6 इंटू 6 36 अब हमें इनके अडिशन करनी है तो नुमिरेटर जो है इन दो नुम्बर्स का सेम एज़ इस रखे 252 नुमिरेटर में अडिशन होगी 35 प्लस 36 तो 6 प्लस 5 11 बारो 1 3 प्लस 3, 6 प्लस 1 71 डिवेट बार 252 सेगेंड कुशन है 1 इंटिजर 2 प्लस 2 इंटिजर 4 प्लस 5 तो अभी यह जो नुम्बर्स है वो मिक्सड फ्रेक्शन में है तो पहले हमें इनने कनोट करना है इंप्रॉपर फ्रेक्शन में तो इन दोनों का बल्टिप्लाई होगा 3 इंटिजर 1 3 इंटिजर 3 3 प्लस 2 5 डिवेट बाई 3 प्लस 5 इंटिजर 2 10 10 प्लस 4 14 डिवेट बाई 5 अब डिनोम्टर इकुल नहीं है 3 और 5 तो हमें यहाँ पे क्रोस मल्टिप्लाई करके अडिशन करना है अब जेखिए 3 और 5 इन दो नूम्बर्स में अगर कोई भी common factor नहीं है तो आप क्रोस मॉल्टिप्लाई करके डिरेक्ट अडिशन करिए या ELCM करिए दोनों में तर एक ही होंगे अगर इन दोनों में कोई common factor है जैसे कि हमने पहले question में लिया है पहले question में क्या था देखिए आप करना होगा लेकिन अगर हम यहाँ पर ELCM लेते हैं तो simplest form करने की जरुरत नहीं है simplest form बाद में परणोट करने में की जरुरत नहीं होगी अब देखिए क्रोस मॉल्टिप्लाई कब करना है answer वैसे तो आप cross multiply करिए हर टाइम अंसर वही आएगा या ELCM लेजिए answer correct ही आएगा लेकिन एक rule जो है वो याद रखना है कि denominator में अगर common factor है तो ELCM लेजिए अगर denominator का कोई भी common factor नहीं है 1 चोड़ कर तो cross multiply करिए direct answer हमें मिल जाएगा तो 5 into 5 25 plus addition का sign लेखिए 14 into 3 42 और denominator का multiplication denominator में लिखिए 3 into 5 15 अब इनके addition करिए 5 plus 2 7 4 plus 2 6 67 divided by 15 अब 15 से 67 को divided करिए 15 4 जा 60 67 minus 60 7 remainder और 15 denominator तो answer होगा 4 integer 7 by 15 11 by 17 plus 13 by 19 अब यहाँ पे भी देखिए जो denominator है 17 और 19 इनका 1 चोड़ कर कोई भी common factor या common इनका कोई भी divisor नहीं है तो अब हम cross multiply करके यहाँ पे addition कर सकते है तो 11 को 19 से multiply करिए 19 वंजा 19 बारो 1 19 वंजा 19 वंजा 19 प्लस 1 20 प्लस 17 वंजा 17 इनका multiplication इनका करिए तो 17 वंजा 153 को हमें लिखना है 3 बारो 15 तो 17 वंजा 17 17 प्लस 15 5 प्लस 7 22 बारो 2 2 प्लस 2 4 4 23 अब हमें numerator में एडिशन करने है तो 9 प्लस 1 10 बारो 1 0 प्लस 1 प्लस 2 3 2 प्लस 2 430 डियाट बाई 423 यह अंसर होगा Q4 है 2 इन्टिजर 3 प्लस 1 इन्टिजर 3 प्लस 1 इन्टिजर 3 प्लस 77 तो दोनों भी नंबर्स मिक्सड फ्रेक्शन में है तो पहले हमें इने करनोर्ट करना होगा इंप्रॉपर फ्रेक्शन में 11 तूजा 22 प्लस 3 25 डिवाद बाई 11 प्लस 77 प्लस 3 80 डिवाद बाई 77 अब जो डिनॉम्टर्स है 11 और 77 तो इनमें कॉमन फ्रेक्टर 11 आता है 11 से 77 को डिवाद होगा अगर स्मॉलर नंबर से ग्रेटर नंबर को डिवाद हो रहा है 11 से बाई 77 तो इन दोनों नंबर्स का जो LCM होगा वो greater नंबर होगा 77 क्योंकि 77 से 77 को डिवाद होता ही है और 11 से भी 77 को डिवाद होगा 11 7 चा तो 11 7 जा 77 11 को 7 से मुल्टिप्लाई करने के बाद 77 आता है तो 11 का जो नुमेरिटर है उसको भी हमें 7 से मुल्टिप्लाई करना होगा तो 25 75, 7, 175, प्लस यहाँ पे लिखे, अब 77 को 1 से मल्टिप्लाई करेंगे तो 77 आता है, तो 77 का जो नुमरेटर है उसे भी 1 से ही मल्टिप्लाई करना है, तो 80 बदा 80, अब नुमरेटर में एडिशन करके हमें अंसर लिखना है, तो 5 प्लस 0, 5, 8 प्लस 7, 15 को 5, बारो 1, 1 प्लस 1, 2, 255 डिएड़ बाई 77 हमारा अंसर होगा, अब इसे हम mixed fraction में भी convert कर सकते हैं, 255 को 77 से डिएड़ करें, quotient यहाँ पे लिखे, remainder यहाँ पे और denominator 77 लिखे, तो चलिए हम इसे डिएड़ करते हैं, तो 255 को 77 से डिएड़ करना है, तो कैसे देखिए, 7 का table 25 तक आप count करें, 7, 3 जा 21, 7, 4 जा 28, इसे greater होगा, तो 3 से डिएड़ हो सकता है, तो 3, 7 जा 21, borrow 2, 3, 7 जा 21, 1 प्लस 2, 23, फिर माइनस करें, 5 माइनस 1, 4, 5 माइनस 3, 2, 2 माइनस 2, 0, 24, remainder, तो 3 question है, तो 3 integer, 24 डिएड़ बाई 77, यहाँ मैं अंसर, लिखना है, तो यह हुआ question number 1, practice it, 22 का, तो इस वीडियो में इतना ही दूस्तो, आगे का जो वीडियो होगा, उसमें हम, subtraction of rational numbers का question हम लेंगे, और हो सकता है, multiplication भी लेंगे, तो practice it, 22 का, मतलब, practice it, 22 में, खुल मिला के 5 questions है, total, इसमें सभी addition, subtraction, multiplication और division को cover किया गया है, तो ठीक है, thank you दूस्तो, आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो वाच करने के लिए,